हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रिचा और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा breakfast जो बहुत ही टेस्टी है। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। सबसे पहले हम बॉल लेंगे, उसमें हम एक छन्नी रख करके एक कप besan, एक कप Maida को अच्छे से छान लेंगे। तो ये हमने besan ले लिया है और डाल दिया है एक कप Maida. दोनों क्वांटिटी बिल्कुल बराबर रखी है। आधा चम्मच baking powder डाल देंगे इसमें हम। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। एक साथ छानने का फ़ायदा ये होता है कि आसानी से मिल जाते हैं। तो देखिए हमने यहाँ बेसन छान लिया अपने अच्छे से और जो वेस्ट है निकाल देंगे। हम इसे चम्मच से मिला लेंगे अच्छे से ताकि अगर कहीं भी कुछ नहीं मिला हो वो अच्छे से मिक्स हो जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जानी चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। पानी की क्वान्टिटी थोड़ा थोड़ी करके डालिएगा ताकि इसमें लम्स ना पड़े, नहीं तो बैटर हमारा ख़राब हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपके लम्स पड़ ही जाएँ तो किसी भी छन्नी से इसे छान लेंगे तो सब स्मूथ बैटर निकल आएगा। तो ये ट्रिक ज़रूर आप आजमाइएगा अगर आपका बैटर में लम्स पड़ जाएँ। तो देखिए बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर का हमको मिल गया है, बिल्कुल अच्छा सा। ये थोड़ा पतला है, हमें ऐसे ही चाहिए। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए ढक कर रख देंगे ताकि जो besan और Maida है वो अच्छे से फूल सके, अगर फूल ना हो सको तो। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से थोड़ा सा थिक भी हो गया है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज। हमने यहाँ एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, इसे बारीक बारीक काट लिया है, वो हम डाल देंगे इसमें। हरी धनिया एक बड़ा चम्मच, हरा मिर्चा दो बारीक कटे हुए टमाटर एक मीडियम साइज़ का था, इसका हमने छिलका और बिया निकाल दिया है। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ करते हैं हम मिक्स इसको और बस बिल्कुल रेडी है ये। इसमें हमने कोई मसाला ऐड नहीं किया है, खाली नमक डालेंगे टेस्ट के लिए। आप चाहें तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं या हरी मिर्ची इनफ थी मेरी। इसे थोड़ा फ्लफ़ी बनाने के लिए हमने एक छोटे चम्मच इनो पाउडर डाला है और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें अच्छे से एयर बबल बन सके। तो यहाँ हम इसे पानी ऐड कर रहे हैं कुछ इस तरीके से और इसे अच्छे से मिला लेंगे। एक पैन हमने तैयार कर लिया है, उसमें सिर्फ दो चम्मच तेल डाला है। अगर आप देसी घी डालेंगे तो ये बिल्कुल omelette सा लगेगा। फिर आप कोई भी oil डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो ये oil हमारा अच्छा गर्म हो गया है, हम डाल देंगे इसमें अपना बैटर।
इसे अच्छे से फैला लेंगे। इसको लो फ्लेम पे पकाना है। हाई पे पकाएँगे तो besan कच्चा रह जाएगा, अच्छे से पकेगा नहीं और खाने में वो ख़राब हो जाएगा। लेकिन अगर मीडियम फ्लेम पकाएँगे तो बिल्कुल आपको omelette से ही टेक्सचर मिलेगा। खाली स्मेल का अंतर रहता है, नहीं तो ये बिल्कुल आपको omelette जैसे ही लगेगा। तो देखिए एक तरफ हल्का हल्का सिक गया है, अब इसे पलट लेते हैं। ध्यान रखिएगा ये बहुत सॉफ्ट है, फ्लफ़ी है, तो पलटते में टूट ना जाए। ये देखिए बिल्कुल omelette जैसे ही लग रहा है ये। इसे हम अच्छे से दोनों तरफ से सेक लेंगे हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक। और इसको लो फ्लेम पे ही पकाना है, हाई पे मत करिएगा, फिर से हम बता रहे हैं, ताकि ये ख़राब ना हो जाए। हल्का सा प्रेस कर देंगे। और ये देखिए इधर तो अच्छे से पक गया था, इधर वाला भी बिल्कुल अच्छे से पक गया है। अब हम करेंगे इसे फोल्ड और करेंगे सर्व। तो लीजिए बन के तैयार है हमारा Bina Ande ka omelette. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my recipe. I hope you enjoy.